Hello everyone, welcome to all in one learning. आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक latest update लेके आई हूँ सीबीएसई की datesheet को लेके। सीबीएसई ने टेंथ और ट्वेल्थ की datesheet रिलीज़ कर दी है। सीबीएसई यानी central board of secondary education, इसमें अभी अभी लेटेस्ट जो अपडेट आई है कि टेंथ और ट्वेल्थ 2023 यानी 2022-23 का जो सेशन और एग्ज़ाम 2023 में होने वाले हैं उसकी डेट से रिलीज हो चुकी है और उसकी डेट और टाइमिंग मैं आज की वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूँगी। तो जो भी टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं cbseboard के, वो अपनी datesheet यहाँ से चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे ये ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुकी है। यहाँ datesheet इन्होंने बोला है कि sufficient gap has been given in between two subjects. जो datesheet तैयार की है वो बहुत ही ध्यान से इन्होंने सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए तैयार की है। सभी सब्जेक्ट्स में कोई भी दो सब्जेक्ट है उनमें गैप भी दिया हुआ है, कोई ऐसा नहीं है कि आपके बैक टू बैक एग्ज़ाम है। कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को भी ध्यान में इन्होंने दे रखा है। जेईई मेंस वगैरह का अगर आपके एग्ज़ाम है तो उसकी एग्ज़ाम डेट के आसपास आपकी बोर्ड की डेट नहीं होगी, आप देखेंगे तो आपको पता भी लग जाएगा। टाइमिंग क्या रहेगा इस एग्ज़ाम का, यही रहेगा टेन थर्टी ए एम यानी सुबह साढ़े दस बजे स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से कुछ इन्फॉर्मेशन है। अभी datesheet की बात कर लेते हैं तो देखिए सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Class 10th की datesheet सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन। ठीक है, Class 10th की datesheet आप देख सकते हैं यहाँ कब से स्टार्ट है, फिफ्टीन फरवरी। फिफ्टीन फरवरी से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हैं, यानी कि फर्स्ट एग्ज़ाम फिफ्टीन फेब को है। आ, ये टाइमिंग आप देखेंगे साढ़े दस से साढ़े बारह, यानी दो घंटे का एग्ज़ाम रहेगा। ये सब्जेक्ट आप देख सकते हैं पेंटिंग वगैरह है। और सिक्सटीन फेब को रिटेल सिक्योरिटी, ये सब मार्केटिंग सेल्स, ये कॉमन जैसे ये जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है वो वाले पहले दे रखे हैं। फिर है म्यूज़िक, हिंदुस्तानी म्यूज़िक वोकल, ये सेवनटीन फेब को है। ट्वेंटी फेब को अरेबिक टाइटैनिक, ये जो, ये जो लैंग्वेज लेते हैं अलग अलग बच्चे उनका है। अपना आप अपना सब्जेक्ट देख सकते हैं। मुझे यहाँ पे एक अपने इधर क्या है म्यूज़िक है, वो बच्चे नोट कर सकते हैं सेवनटीन फेब को, यानी पहले इन्होंने जो चॉइस वाले एग्ज़ाम हैं वो दिए हुए हैं। ठीक है, फिर मेन एग्ज़ाम जो सभी के कंपल्सरी एग्ज़ाम होते हैं वो हम देखेंगे। ट्वेंटी फेब को आप देख सकते हैं। फिर ट्वेंटी फोर फेब को ये बंगाली, तमिल एटसेट्रा। फिर मेन एग्ज़ाम आपका आता है। अगर मेन एग्ज़ाम की हम बात करें, मेन एग्ज़ाम की अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है, ट्वेंटी सेवन फेब को आपका है इंग्लिश लैंग्वेज का। ठीक है, ट्वेंटी सेवन फेब को इंग्लिश लैंग्वेज का आप नोट कर लीजिए।
और टाइमिंग क्या रहेगा इसका, ten thirty to one thirty, यानी साढ़े दस से डेढ़ बजे तक आपका तीन घंटे का पेपर रहेगा। फिर हम बात कर लेते हैं फर्स्ट मार्च को पंजाबी, सिंधी, मलयालम ये सब लैंग्वेज के हैं। सेकेंड मार्च ये भी लैंग्वेजेस के हैं। फिर मेन एग्ज़ाम अगर जो कंपल्सरी एग्ज़ाम है ये है साइंस का। फर्स्ट क्या था, ट्वेंटी सेवन फरवरी, एक ट्वेंटी सेवनटीन फरवरी को था म्यूज़िक का, फिर सत्ताईस फरवरी को आपका इंग्लिश का। अब फोर मार्च पे आप देख सकते हैं साइंस, साइंस जो कि कंपल्सरी है सभी बच्चों के पास हो गई। फिर सिक्स मार्च को होम साइंस का है अगर किसी ने ले रखा हो। नाइन को है एलिमेंट्स ऑफ बिजनेस, ये है सैटरडे, एक सेकेंड, इलेवन मार्च को है संस्कृत, जिन्होंने संस्कृत ले रखी है। फिर थर्टीन मार्च को है कंप्यूटर या आईटी, जिन बच्चों ने चूज़ कर रखा है ये ऑप्शन वाले हैं। फिफ्टीन मार्च को फिर जो कंपल्सरी एग्जाम जो सभी बच्चों का होता है वो है सोशल साइंस, फिफ्टीन मार्च को आपका, ठीक है। फिर सेवनटीन मार्च को आपका है हिंदी, टाइमिंग आप देख सकते हैं तीन घंटे का रहेगा। और ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को आपका है मैथमेटिक्स का, ठीक है। तो ये आपकी datesheet होगी टेंथ क्लास की। आ, ये मैं पूरा पीडीएफ telegram पे भी शेयर कर दूंगी, आप मेरे telegram जो ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ से आपको ये कंप्लीट पीडीएफ मिल जाएगा। अब हम डिस्कस कर लेते हैं ट्वेल्थ क्लास की datesheet एक बार। ट्वेल्थ क्लास की भी datesheet आप यहाँ पे देखेंगे, स्टार्ट एग्ज़ाम क्या है, फिफ्टीन फरवरी से स्टार्ट हो रहे हैं, लेकिन मेन एग्ज़ाम हम ढूंढ लेंगे। अभी देखिए साढ़े दस से डेढ़ बजे तक ये इंटर्न एंटरप्रेन्योरशिप, ये बायोटेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग शॉर्टेड सिक्सटीन फेब को, शॉर्ट हैंड हिंदी, ये सब चॉइस वाले हैं। कथक, भरतनाट्यम ये सब भी चॉइस के हैं। हिंदी इलेक्टिव या कोर हिंदी को जो आर्ट्स वाले बच्चे उनके पास होगी। तो ट्वेंटी फेब को आपका अगर हम यहाँ पे देखिए मेन एग्ज़ाम कंपलसरी वाला, तो हिंदी एग्ज़ाम है ट्वेंटी फरवरी को, बीस फरवरी को। फिर डाटा साइंस ऑफिस प्रोसीजर ये ट्वेंटी फर्स्ट को है। ट्वेंटी सेकेंड को early childhood care education, artificial intelligence, health care, Hindustani music, अगर किसी बच्चे ने म्यूज़िक ले रखा है तो ट्वेंटी थ्री फरवरी को आपका म्यूज़िक का एग्ज़ाम होगा। यहाँ पे मेन एक क्या दिखा, हिंदी दिखा, आ, मतलब ये यूँ तो सभी बच्चों के लिए मतलब जहाँ के बच्चे जिनके इम्पोर्टेंट है वो अपने ढूंढ सकते हैं, लेकिन मैं कॉमन एग्ज़ाम की बात करूँ जो मोस्टली सभी बच्चों के होते हैं तो वो हिंदी है, एक म्यूज़िक है। फिर आते हैं इंग्लिश पे। इंग्लिश है आपका ट्वेंटी फोर फरवरी को, ठीक है, चौबीस फरवरी को आपका इंग्लिश होने वाला है। फिर ये मार्केटिंग वगैरह है। और ट्वेंटी सेवन को एग्रीकल्चर मल्टीमीडिया। फिर है केमिस्ट्री का है आपका ट्वेंटी एट फरवरी को। मेन मेन एग्जाम को मैं सर्कल कर देती हूँ। ट्वेंटी फोर फरवरी को इंग्लिश का है, ट्वेंटी एट फरवरी को केमिस्ट्री का है, म्यूज़िक का ट्वेंटी थ्री फरवरी को है। फिर फर्स्ट मार्च को बंगाली मेडिकल डायग्नोस्टिक ये सब देख सकते हैं। सेकेंड मार्च को यानी आर्ट्स के जो बच्चे हैं उनका ज्योग्राफी का है। थर्ड मार्च को योगा का है। हिंदी हिंदुस्तानी म्यूजिक वोकल अच्छा, ये म्यूज़िक अलग है, ये म्यूज़िक वोकल अपने तो ये वाला होता है, तो ये सैटरडे को है फोर्थ मार्च को, और फिजिक्स का है सिक्स मार्च को, और इले सिक्स मार्च का आपका फिजिक्स का है। नाइन मार्च को लीगल स्टडी, टेन मार्च को पंजाबी, ये सब लैंग्वेज ही हैं। इलेवन मार्च को फिर मैथ्स का है। मैथ्स का कब है आपका? इलेवन मार्च को आपका मैथमेटिक्स का एग्ज़ाम है। फिजिकल एजुकेशन का थर्टीन मार्च को है। फोर्टीन मार्च को फैशन स्टडी, बायो, बायो का है, बायो का एग्ज़ाम कब है? सिक्सटीन का। और लास्ट है इकोनॉमिक्स, ये है सेवनटीन मार्च का। नहीं नहीं लास्ट नहीं है, अभी और है। इकोनॉमिक्स का सेवनटीन मार्च का है। Eighteen March painting, political science, फिर आप पॉलिटिकल साइंस देख सकते हैं ट्वेंटी मार्च का है। और ये आईटी जो बच्चे चूज़ करते हैं ट्वेंटी वन मार्च का है। उसके बाद ट्वेंटी सेकेंड को देख सकते हैं computer science twenty third March, twenty five March को बिजनेस स्टडी का, ये जो कॉमर्स के बच्चे हैं। फिर हिस्ट्री आर्ट्स वाले बच्चों के लिए twenty nine March, accountancy thirty first March, home science first April और थर्ड अप्रैल को सोशोलॉजी। तो ये थे कंप्लीट एग्ज़ाम। आई होप सबने अपना देख लिया होगा और आप अपनी डेट शीट चेक कर सकते हैं। मतलब आपका जो भी सब्जेक्ट है वो यहाँ पे आप अपना सब्जेक्ट ढूंढ के नोट डाउन कर लीजिए और ये कंप्लीट pdf आपको telegram पे मिल जाएगा, वहाँ से नोट डाउन कर सकते हैं। होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो, तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए जितने भी टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं उनके साथ। And wish you all the very best for your board exams. Thank you.